उत्राखण में देवप्रयाग विधान सभाग किसी एक पार्टी की सीट बनकर कभी नहीं रही इस सीट से अलग-अलग दलों के नेताओं ने जीत दर्ज की वहीं सीट से मौझूदा वक्त में निर्दलिय मंत्री प्रिसाद नैथानी विधायक हैं एक बार फिर इस सीट के ल इन दो नदियों के मिलने के बाद ही गंगा पैदा होती है यही वज़ा है कि देवप्रयाग का ये संगम पौरानिक काल से ही रिशी मुनियों से लेकर देश-विदेश के लोगों के लिए आकर्शन का केंदर रहा है लेकिन इस क्षेत्र का उतना विकास नहीं हुआ जितना पर काफी परिपक्व रहा है जिसके चलते ये सीट किसी एक दल के करीब कभी नहीं रही बल्कि एक शेत्र कई राजनितिक्यों की कर्म भूमी रहा है जिसके लिए अभी से घमासान शुरू हो गया है अक्सर बिधान सब आमें भी पूछते रहते हैं मंत्री जी ये जवाब भी आप दे दीजिए कि आपका जो अगला कदम होगा सियासी कदम चुनाव लड़ने का वो क्या होगा कॉंग्रेस का दामन धामेंगे या फिर आप एक वार फिर मा गंगा के आशिरवाद से यूहीं अगली रणीती क्या ते करे और जहां तक रहा मेरे यहां से चुनाव लड़ने का तो जो मेरी जंता कहेगी वो मैं करूंगा जो मेरे कारेकरता कहेंगे वो मैं करूंगा निशित तोर से जो हमारा मकसद है वो इस प्रदेश को उस धूरी तक ले जाना है जिस धूरी तक हमा हालांकि अभी ये साफ नहीं है कि प्रदेश सरकार को समर्थन दे रहे निर्दलिय विधायक और मंत्री मंत्री प्रसाद नैथानी कॉंग्रेस के टिकट पर मैदान में उतरेंगे या एक बार फिर निर्दलिय भागी आजमाएंगे हालांकि कॉंग्रेस में उनका विरोध किसी भी राजतिक दल की कोई हवा नहीं चल रही है बलकुल तोल जो करके टिकट दिये जाएंगे और जो ब्यक्ति जहां से चुना जीत सकता हो उसी को टिकट दिया जाएगा जो फाइट में आने की जिनकी शंभावने नहीं नहीं है उनके बारे में विचार भी नहीं किया उधर बीजेपी में भी टिकट के कई दावेदार सामने आ रहे हैं UKD कोटे से बीजेपी में मंत्री रहे दिवाकर भट अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं लिहाजा पार्टी से टिकट की मांग कर रहे हैं वहीं पार्टी के यूथ विंके नेता विनोत कंडारी भी इस दोड़ में शामिल हैं बहुत लोग हैं हम दस लोगों की दावेदारी है और भी हो सकते हैं लेकिन पार्टी को तेह करना है जो उनको लगता है कि यह हमारी पार्टी को मजबूती के साथ आगे लाग पाएगा अब लगों पांचे साथलों से तेहरी कर रहा हूं और मैंने ऐसा कोई चेतर नहीं जिसमें मैंना गया हूँ जहां तक मेरा बिक्त का सवाल है मैं भारतिन्ता पार्टी का काफी पुराना कारे करता हूँ और मैंने भारतिन्ता पार्टी के चाहे परदेश अद्धिश के योग मूर्चे के अद्धिश के रूप में काम किया है मलेथा अंदुलन के बाद पार्टी का गठन करने वाले सामाजिक कारेकरता समीर रतूडी की भी सीट पर नजर है और वो लंबे वक्त से अपने कारेकरताओं के साथ इस खशेतर में जन संपर करते नजरा रहे हैं यहां कोई भी मल्दा स्वास्ति के यहां लाब नहीं है हॉस्पिटल तो बले हैं लेकिन यहां डॉक्टर नहीं है क्योंकि यहां हमारे जो बिदायक जो भी चाहिए कॉंगरेस को चाहिए जी बीज़वी को क्या इनको परवा नहीं है हमारे छेतर में डॉक्टर नहीं है इसक ही मर जाते हैं लेकिन हमारे सरकार को कोई इसकी कोई चिंता नहीं है